जीवन में खराबियां, रिजेक्शन, फेलियर्स ये एक रूटीन का पार्ट होते हैं हर एक के लाइफ में आते हैं दिक्कत वहाँ पे होती है जब आप अपने जीवन में आने वाले बाधाओं का कारण पहचान नहीं पाते हैं और आपके दुख जो है ये बढ़ते चले जाते हैं कहते हैं न कि सही डाइगनोज ही हो जाए न तो समझिये आदा इलाज हो गया आप अपने जीवन की रूटीन में से ही बता सकते हैं कि आपका कौन सा ग्रह खराब हो रहा है और फिर उसकी डोनेशन या उसका इलाज करके अपना जाने अपनी कितनी दिक्कतों को सही कर सकते हैं और ये सच है और इसके लिए आपको किसी एक्सपर्ट को भी चार्ट दिखाने की जुरूरत नहीं पड़ेगी कि आप सुभा उठने से लेके रात सोने तक कि एवन सोने के बाद भी अपनी रियक्शन से अपनी रूटीन से जान सकते हैं कि आज की डेट में कौन सा ग्रह आपकी फेवर में हैं कौन सा ग्रह आपके अगेंस्ट है और आज के वीडियो में हम इसी की चर्चा करने वाले हैंगा किस तरह से आप अपनी रूटीन में से अपने खराब ग्रहों को पहचाने और उनको सही करने का प्रयत्न करें नमस्ते मेरा नाम है योगे शर्मा स्वागत है आपका हैपी लाइविद योगे शर्मा में और दोस्तों इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक विनव रिडिवेदन कि अगर अभी तक आपने अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो करेंपा सब्सक्राइब क सूरे जब भी खराब होंगे आपके अंदर बिना बाद के मैं इगो यह बहुत जादा बढ़ जाएगा रूटीन में अगर आपको ऐसा इगो नहीं रहता है और कुछ दिनों से यह बढ़ रहा है तो आप जान जाएगे आपके सूरे खराब हो रहे हैं सूरे जब भी जान जी आपके सूरे खराब हैं और आप पानी में चीनी या गुड डालके रोज सूरे सूरे अंजली दीजिए फिर देखेगा कि सूरे के एट्रिबूट किस तरह से सही होते हैं चंद्रमा पर धेरो धेर हमारे वीडियोज भी आ चुके हैं कई चर्चाएं हो चुके हैं फिर भी चंद्रमा जब खराब होंगे न तो ये सबसे पहले आपके मन में एक fear एक anxiety लेके आएंगे आपके मन में हमेशा एक सोच हावी रहेगी आने वले समय में आपके साथ क्या होगा ये जो दिक्कत मेरी life में भी चल रही है इस दिक्कत की वजह से आने वले समय में क्या से क्या हो सकता है ये चंद्रमा की खराबिया है चंद्रमा खराब होंगे तो ये इनसान का मन करेगा वो रोता रहे अकेला बैठा रहे अपने आपको कहीं बंद कर ले उसको आने वाला जो उपलब्ध cash होता है न अवेलेबल cash उसमें भी कहीं न कहीं दिक्कत आनी शुरू ह हो जाती है भगवान शिव की उपासना करने से शिव मंदिर में शिवलिंग पे कच्चा दूद्या जल चड़ाने से भी चंद्रमा की बहुत सारी खराबियां दूर होती हुई देखी गई है सारे दिन में आप energy less feel करते हैं आपको लगता है कि एक जगा पे थमके बैठ मंगल खराब होते हैं आपके चेहरे का जो तेज होता है यह खत्म हो जाता है मंगल खराब होंगे आपके भाईयों बहनों से संबंद खराब होने शुरू हो जाएंगे और मंगल खराब होंगे आपकी ली गई जो जमीन होती है या जमीन जायदाद के जगड़े यह लाइक trees की बात नहीं कर रहा हूँ, चोटे-चोटे हरे पौधे, भाला की पौधे बुध होते हैं, लेकिन ये मंगल का बड़ा जबरदस उपाई है, कि भूमी के अंदर गमलों के अंदर नहीं, भूमी के अंदर पौधे प्लांट किया जाएं, यानि सबसे पहले wrong decision making, हर फैसला गलत, बुध खराब होंगे अब ये इनसान अटकना शुरू हो जाएगा कहीं किसी फैसले पे अटक गया कहीं उसके काम अटक गये, कहीं काम होते होते रुख गये, ये इनसान की बुध्धी जवाब दे जाएगी, ना कोई हरे दाल खिलाना, वो भी रात की भीगोई होई, ये बुध्ध का एक बड़ा जबरदस्त उपाए है अब गुरू खराब होंगे, तो ये इनसान के जीवन में बड़ी विब्दा लाते है किसमत connection का खत्म हो जाना, घर के बड़े बज़र्गों से opposition, ये घर के बड़े बज़र्गों का बारी-बारी से लगातार बिमार होते चले जाना, ancestral प्रापर्टी को लेके किसी तरह की दिक्कत आ जाना, या इनसान को लगे, यहाँ पे तो किसमत का साथ चाहिए ही था, वो ना मिलना ये गुरू के खराब होने के निशानिया होती है, गुरू के खराब होने के बहुत बड़ी निशानिय होती है, उस घर में कलेश का वातावरन रहना शुरू हो जाता है गुरू खराब होंगे, तो सबसे जुरूरी जो उपाय है जो immediately गुरू के सारे attributes को सही करता है वो होता है बुज़ुर्गों के आगे elders के आगे surrender कर देना ये गुरू को immediately सही करता है और दूसरे केसर कातिलक रोज माथे पे लगाईए गुरू जो है बहुत जल्दी सही हो जाएंगे शुक्र अगर उसकी personality से ना ही उसके बोल चाल के तरीके से quality का खत्म होना शुक्र के खत्म होने की सबसे पहली निशानी शुक्र की दूसरी निशानी opposite gender से संबंध खराब होना skin की troubles ये भी शुक्र की निशानी और शुक्र की सबसे बड़ी निशानी क्या होती है कि इनसान जो है ये अपने future को लेके planning ही नहीं कर पाता है वर्तमान दिन बिताने में लगा रहता है लेकिन future की कोई planning उससे हो ही नहीं पाती है शुक्र की ये सबसे बड़ी दिक्कत होती है गाय की सेवा करना गाय को जवार खिलाना ये शुक्र को सही करने का एक बड़ा ही जबरदस तरीका है अब शनी खराब होते हैं तो ये क्या करते हैं इनसान को कप्ती बनाते हैं चतुर चलाक होना अच्छा शनी लेकिन ऐसा चतुर चलाक होना जो cunning हो जाए जो कप्ती हो जाए लोगों के हक मारना शुरू कर दे ये शनी खराब की निशानी है शनी खराब होंगे तो आपका मशीनों वाला काम बहुत दिक्कत देगा आपकी house help जो होती है वो या labor जो होती है आपके इंडर काम करती है वो आपको बड़ी तकलीफ हैं देनी शुरू कर देती है ये इंसान जब भी अपना घर बनाएगा न उसके पास उसके जीवन में unfortunate events होनी शुरू हो जाएंगी कई बार शनी खराब होने की वज़ा से उस इंसान का घर ही नहीं बन पाता है घर के लिए पैसे एकठा करें तो प्रॉपर्टी हाथ से निकल जाती है प्रॉपर्टी मिलती है तो प्रॉपर्टी के rates पे negotiation नहीं हो पाती है कई और कारण रहते हैं जिसकी वज़ा से घर नहीं बन पाता है ये शनी के खराब होने की बहुत बड़ी निशानी होती है प्रॉपर्टी लेके रखी है बिक नहीं रही है ये भी शनी के खराब होने की बहुत बड़ी निशानी है तो इस केस में क्या किया जाए रात के भिगोई हुए काले चने भेंस को खिलाए जाए थोड़ा मुश्किल उपाई है लेकिन शनी के उपाई असान कहा होते हैं ये करिए शनी definitely सही हो जाएंगे राहु खराब होंगे न तो बिजली से नुकसान equipment खराब राहु खराब होंगे तो इंसान की जो बिमारियां वो डाइग्नोजे नहीं हो पाती है गलत treatment की वज़ा से विमारी बढ़ती चली जाती है इंसान खीजता चला जाता है डिप्रेशन का शिकार हो जाता है एकदम से उसको गुसा फट पढ़ना ये राहु की निशानी होती है एकदम से रेत की तरह पैसा हाथ से निकलता हुआ देखा गया है शेयर बजार का चसका लग जाता है शेयर कॉमटिटी इसकी वज़ा से इंसान करजे के नीचे आ जाता है ये राहु की खराबिया है यों तो राहु की खराबिया बर्से चार्ट दे के सही करनी चाहिए लेकिन फिर भी जौन और दूद मिक्स करके चलते हो पानी में विसर्जित कर देना ये राहु का बहुत बड़ा इलाज का आ गया है केतू जब खराब होता है तो इनसान भटकाव का शिकार होता है बिना बात के चलते फिरते रहना भटकते रहना ये खराब केतू होता है जोडों की दर्द ये खराब केतू होता है इंसान की बुद्धी का ब्लॉक हो जाना ये खराब केतू होता है over indulge हो जाना किसी भी चीज में जिससे के priority वाली चीज़ें पीछे रह जाएं ये केतू की खराबी होती है केतू की खराबी जब होती है इंसान की spine रीड की एड़ी मेरुदंड इसकी कोई ना कोई समस्या आ सकती है गुटनों की समस्या इंसान के चलने फिरने में कोई ना कोई दिक्कत आ जाती है ये केतू की खराबिया होती है तो इस तरह से आप देखिए नवग रह जो है ये आपकी daily routine में ही आपको कोई ना कोई खराबी बता देते है routine में आप काम को कल पे टालते जा रहे हैं तो आपके शनी खराब हो रहे है routine में आप सुस्त रह रहे हैं तो आपके मंगल खराब हो रहे है रूटीन में आप बिना बात के गुस्सा कर रहे हैं तो सूर्य मंगल दोनों खराब हो रहे हैं आप copy paste करते जा रहे हैं अपना original कुछ नहीं कर रहे हैं तो केवल आपके जो बुद्ध हैं इसको आप deliberately खराब कर रहे हैं तो इस तरह से आपकी रूटीन में भी सेंकडों चीज़ें ऐसी होती हैं जो ग्रहों से जुड़ी होती हैं केवल इनको देखके ही आप जान सकते हैं कि आज की डेट में कौन सा ग्रह आपके थुरू बोल रहा है तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ कि यह जानकरी definitely आपकी लाइफ में कोई ना कोई value एड करने वाली है तो चलिए इसी तरह कि किसी अन्य जानकरी के साथ फिर से मिलने जा रहे हैं तब तक अपना खूब ध्यान रखेगा नमस्ते